हेलो बच्चों, WS Cube E-School में आप सभी का स्वागत है जैसा कि आपका Term 1 का एक्जाम फिनिश हो चुका है और अब आप Term 2 की तैरी के लिए दोड रहे हैं दीखे, Term 2 की तैरी से दोड ने से पहले आपको ये पता हो जबना चाहिए ये की Term 2 के एक्जाम में हमारे चैप्टर कौन-कौन से आ रहे हैं और हमें किस चैप्टर के उपर सबसे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए कौन सा चैप्टर हमारा difficult है ये सारी चीजों के बारे में आज हम यहाँ पर बात करेंगे और WS Cube E School आप सभी के लिए इन सारे चैप्टर के लेक्चर्स आपके पास प्रोवाइड करा रहा है यदि आपको वो वीडियो देखने हैं तो आप discussion में मिले हुए लिंक के उपर जाके क्लिक कर सकते हैं और उस वीडियो से अपनी प्रिपेशन को बहुत ही अच्छेडंग से कर सकते हैं अब देखें कौन-कौन से चैप्टर्स है जो हमारे term 2 के exam के अंदर आने वाले हैं जरा उनको पर देख लेते हैं और कौन से important है उनको भी जरा देखते हैं तो देखें मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ कि term 2 के अंदर हमारा जो सर्कुलम्स है वो किस तरह से रहने वाला है मार्किंग स्कीमा क्या रहने वाला है तो सबसे अले देखें बात करते हैं algebra की कि algebra है हमारे जो mark है वो 10 नंबर के रहेंगे देन उसके बात geometry के अंदर हमारे 9 नंबर के marks रहेंगे तिग्नोमेटरी जो chapter है देखें तिग्नोमेटरी के अंदर दो आपके पास topics है तिग्नोमेटरी एक अलग topic है और तिग्नोमेटरी के application दो अलग topics है तो इसके अंदर जो trigonometry है उसके अंदर आपको एक चीज बताना चाहूँगा कि अभी तक CBSC ने ये नहीं बताया है कि term 2 का जो exam है वो आपके पास objective based मतलब mcqs होने वाले हैं या फिर subjective हमारा written paper होने वाला है लेकिन हमें हमारी preparation को एकदम best बनाना है चाहे आपके पास mcq types का paper आये है या फिर subjective type paper का आये है हम इनकी दोनों की तयारी बहुत ही अच्छा दंग सिकने वाले हैं और इसी के लिए WSQE school आप सभी के लिए लेके आएगा term 2 के exam से related सारे questions bank question bank मतलब यहां पर आपको बहुत सारे question मिलने वाल है जिसके उपर आपके mcqs base भी questions होने वाल है इसके साथ सब्चेक्टिव बेस भी questions होने वाल है देखे अब इन थोड़े chapters के उपर भी थोड़ा गौर कर लेते हैं कि यह chapters कौन कौन से हैं तो सबसे पहले chapter की बात करें तो chapter number आपके पास है यहां पर quadratic equation बहुत जो आपके आज term 2 का है वो है quarterback equation उसके बात है आपके पास arithmetic progression तो देखे quadratic equation एक easy chapter है arithmetic progression भी आपके पास क्या है एक easy chapter है तो यह दोनों आपके आज बहुत easy chapter दिये गए हैं यहां पर और उसके बात चले geometry part के अंदर तो geometry के अंदर आपके आपके आपस circle है और construction है देखे circle के अंदर आपके पास 2-3 theorems है जो कि आपको ध्यान रखनी है और construction के अंदर आपको diagram बनाना आना चाहिए तो आपके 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 आप आप देखें, टिग्नोमेटरी के अंदर आपके आज बेनिफिट कर दिया, टिग्नोमेटरी जो आपका चैप्टर था, जो सबसे important अप्टर था, वो आपको term 1 में दे दिया, तो term 2 में सिफ केवल और केवल एप्लिकेशन दिया, और application के पार्ट के अंदर तो बस आपको बस ए आप पूरे इस चैप्टर को complete कर पाएंगे, बस ये आपके पास है क्या, तो ये टिग्नोमेटरी रेसियो के फॉर्मले के उपर ही आपके पास ये जो चैप्टर है, वो है, तो basically बात करें तो अभी तक हमारे पास सबसे easy इस चैप्टर है, अब ध्यान किस पर रखना है, त कुछ बच्चों के लिए difficult हो सकता है, कुछ बच्चों के लिए आपके पास इंट्रेस्टिंग हो सकता है चैप्टर, तो देखें ये चैप्टर हमारे लिए बहुत जदा important रहेगा, इसमें question अच्छे type के बनते हैं, तो इसलिए ये हमारे लिए important है, and statics, statics से भी आपके आ आपको एक specify, आपको बता दिये जाता है कि आपको mean उसी terms के अंदर निकालनी, जैसे mean निकालने के हमारे पास तीन तरीके होता है, अब आपको बोल दिया कि mean आपको simple तरीके से निकालनी है, तो फिर आपके पास थोड़ी calculation difficult हो जाती है, तो basically इसमें problem कहां आती है, calculations related आती है बागी question को solve करना easy होता है, क्योंकि इसके अंदर तो simple से दीन चार formula लगता है और काम हो जाता है, तो हमाली जो सबसे important topics रहने वाले, ये सारे chapters सीधर वाले सारे easy है, ये दो ऐसे chapters हैं, जिनके उपर हमें बहुत ये अच्छा डंग से धिहान रखना है, कि ये हमाली रहने वा तो ये जो 10 marks है, वो तो आपके पास school की तरफ से जाने वाले हैं, वो आपके पास अलग है, लेकिन हमें आपके पास properly इन सारे chapters के उपर धियान रखना है, क्योंकि ये सारे marks आपके आस कितने number से हैं, तो ये सारे marks आपके आस 40 number से हैं, clear? तो ये आपको थोड़ा सा धियान नहीं गया है, तो कोई बात नहीं, आप term 2 की practice कीजिए बहुत अच्छे ढंग से, ताकि दोनों के जो marking level है, वो बराबर हो सके, तो I think आपको clear हो गया होगा कि term 2 के अंदर हमारे पास कौन-कौन से chapters आने वाले हैं, तो फिर मिलते हैं हमारे अगले वीडियो के अंदर, जहां तक आप मासा बंदे रहिए, तिल एन, गुड़ बाई